फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग को मालूम ही होगा कि ग्रुप डी का एग्जाम यानी कि level one का एग्जाम अब जल्द ही होने वाला है, ठीक। आपके पास केवल कुछ ही महीने बचे हैं, तो इसे में एक अच्छी तैयारी कैसे की जाए, कुछ चंद महीनों में एक तैयारी कैसे की जाए। दिसंबर के बाद एनटीपीसी और level one के एग्जाम शुरू हो जाएंगे, ठीक ना। तो देखिए, ऐसे में एक बुक मैं आपको प्रेफर करूंगा जो कि मैंने पढ़ा तो इसे काफ़ी अच्छा लगा, तो सोचा कि आप लोग के साथ शेयर कर दूं। देखिए, ये एरियंत की बुक है, स्टडी पैकेज है, यानी कि जितना कुछ सिलेबस में ये सारा का सारा यहाँ पे ये कवर किएंगे। level one की बुक है, ठीक, ग्रुप डी यानी level one. और ये किसके तहत तैयार किया गया है, तो यह कंप्यूटर बेस्ड जो एग्जाम होगा आपका, ठीक ना, कंप्यूटर आधारित परीक्षा सीबीटी, उसके अनुसार तैयार किया गया है। इसमें क्या क्या आपको मिलेंगी और इसका दाम कितना है, सारा कुछ हम अभी देखेंगे, ठीक। तो सबसे पहले देखिए, सॉल्ड पेपर यहाँ पे 2018 जो एग्जाम हुआ था ग्रुप डी का, उसके दो सेट दिए हुए हैं, ठीक। उसके बाद यहाँ पे क्या दिया हुआ है, तो सभी विषयों का संपूर्ण कवरेज दिया है, यानी कि जितने भी आपके सिलेबस है सारा का सारा कवर किया गया है। गणित यानी कि मैथमेटिक्स, रीजनिंग सारा कवर किया गया है, सामान्य विज्ञान जो है सारा का सारा कवर किया गया है, और जनरल अवेयरनेस यानी कि जीके हम बोल सकते हैं सारा का सारा कवर किया गया है। अब इसके प्राइस की बात कर लें तो देखिए यहाँ पे इनकी प्राइस यानी कि दो सौ पचपन रुपये दिखा रहे हैं। तो मैंने इस बुक को फ्लिपकार्ट से दो सौ पचास रुपये में ख़रीदे थे, ठीक ना, अढ़ाई सौ रुपये मुझे लगे सारा कुछ डिलीवरी चार्जेस लगा के। तो देखिए स्टडी पैकेज की बुक है। अब यहाँ पे देखिए क्या बता रहे हैं उनकी बुक, बुक्स की विशेषता। देखिए किताब की विशेषता क्या है कि संपूर्ण पाठ्यक्रम यानी कि पूरा का पूरा सिलेबस यहाँ पे कवर किया गया है नोट्स के रूप में, ठीक। और कुछ वर्षों के पूछे गए प्रश्नों का जो अभी हम देखेंगे, ठीक, कि दिया गया है। परीक्षा आधारित सेक्शन टेस्ट भी दिए गए हैं, ठीक। कौन कौन विषय के, साइंस यानी कि विज्ञान, गणित, रीजनिंग और यहाँ पे जीके के सेक्शन टेस्ट दिए गए हैं। और 2018 के प्रैक्टिस सेट दिए गए हैं दो। अब आइए अंदर बुक को खोलते हैं, ठीक। देखिए ये है बुक का पहला पेज, ठीक। और ये किसके द्वारा तैयार किया गया है यह बुक, यह बुक एरियंत जो है के विशेष मंडल द्वारा तैयार किया गया है, ठीक, विशेषज्ञों द्वारा। अब देखिए बुक का सिलेबस मैं बता दूं तो देखिए यहाँ पे सारा बताया गया है कि आपके मैथ में कौन कौन से चैप्टर है। मैथ में देखिए संख्या पद्धति यानी कि नंबर सिस्टम, दशमलव है, वर्ग वर्गमूल है, घन घनमूल है, सरलीकरण है यानी सिंप्लीफिकेशन, मस लस, प्रतिशतता, लाभ और हानि, औसत, अनुपात समानुपात, आय जो आयु पर संबंधित प्रश्न होते हुए, साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज, समय तथा कार्य, नल एवं टंकी, चाल, समय, दूरी, ज्यामिति, क्षेत्रमिति, बीजगणित, त्रिकोणमिति, कैलेंडर और प्रारंभिक सांख्यिकी, ठीक। ये चीज़ें यहाँ पे मैथ में पढ़नी है।
दो प्रैक्टिस सेट दिए हैं सबसे पहले, ठीक। अब देखिए यहाँ पे गणित के हो गए। अब देखिए उसके बाद सेकंड में आता है हमारा रीजनिंग। रीजनिंग में क्या क्या आपको पढ़ने को मिलेगा, समरूपता, समानता, वर्गीकरण, अक्षर श्रृंखला, अंग्रेजी वर्णमाला एवं जम्बलिंग, ठीक, कोडिंग डिकोडिंग, लुप्त पदों का भरना, गणितीय संक्रियाएं, ठीक, यानी कि मैथमेटिकल ऑपरेशंस, ठीक। अब देखिए आप एक बार बुक को देख लीजिए ऊपर से ऊपर से मैं दिखा दे रहा हूँ, ठीक। तो आपको अच्छे लगे तो आप इसे लीजिए, नहीं अच्छा लगे कोई बात नहीं, दूसरा बुक लीजिए, लेकिन ये बुक हेल्प करेगी जहाँ तक मुझे लगता है। देखिए गणितीय तर्क शक्ति, शब्दों का सार्थक क्रम, पहली परीक्षण, संबंध, ठीक, दिशा परीक्षण, श्रेणी परीक्षण, बैठक व्यवस्थीकरण, वैन आरेख, नियम नियम, कथन निष्कर्ष, उसके बाद कथन पूर्वधारणाएं, ठीक, कथन तर्क, समकों का पर्याप्त। देखिए ये सारा का सारा यहाँ पे सेट कवर किया गया है। चौबीस टोटल चैप्टर है रीजनिंग के। मैथ के टोटल कितने चैप्टर हैं, इक्कीस हैं, ठीक। अब देखिए विज्ञान के, तो विज्ञान में फिजिक्स दिया गया है, केमिस्ट्री दिया गया है, बायोलॉजी दिया गया है और कंप्यूटर साइंस दिया गया है। ये चार चीज़ दिए गए हैं और तीन सेट दिए गए हैं, सेक्शन टेस्ट तीन, ठीक, यानी कि सेक्शन टेस्ट में क्वेश्चन होते हैं और उसका आपको उत्तर देना होता है। अब देखिए यहाँ पे जीके में आपकी क्या क्या दिए गए हैं, जनरल अवेयरनेस में हिस्ट्री दिया गया है, ठीक ना, इंडियन हिस्ट्री, उसके बाद जियोग्राफी दिया गया है, इंडिया और वर्ल्ड दोनों का, भारत और विश्व का, ठीक है। उसके बाद भारतीय अर्थव्यवस्था दिया गया है, ठीक, यानी कि इंडियन इकोनॉमी, और भारतीय राज्य व्यवस्था, इंडियन पॉलिटी, और सामान्य ज्ञान दिया गया है, और सेक्शन टेस्ट तीन दिए गए हैं, ठीक। तो ये सारी चीज़ हो गई, सभी में तीन तीन सेक्शन टेस्ट दिए गए हैं, देख सकते हैं, ठीक, जिसमें क्वेश्चन होते हैं और उसका उत्तर आपको देना होता है। अब हम नेक्स्ट पेज पे जाते हैं, तो देखिए नेक्स्ट पेज यहाँ पे सारा बताया गया है कि किस प्रकार आपका एग्जाम होने वाला है, एलिजिबिलिटी क्या है, ठीक। तो ये सारी चीज़ दिखाया गया कि अगली बार जो वैकेंसी निकले थे कहाँ से कितने सीट थे। उसके बाद यहाँ पे बताया गया कि किस किस राज्य में कितने कितने कटअप आए हैं, ठीक। और देखिए यहाँ पे थोड़ा सा मैं बता दूँ, सबसे पहले तो करंट अफेयर्स आता है, उसके बाद यहाँ पे आता है आपका करंट अफेयर्स दो सौ इंपॉर्टेंट दे देते हैं, उसके बाद ये आ जाते हैं रीजनिंग पे, ठीक। देखिए इन्होंने ये सेट दिया है सॉल्व पेपर 2018 के ग्रुप डी का, ठीक। फर्स्ट शिफ्ट तीन दस दो हज़ार अठारह को जो एग्जाम हुआ था फर्स्ट शिफ्ट में, ठीक है, ठीक ना, वो दे दिए हैं। तो टोटल ग्रुप डी में कितने क्वेश्चन आते हैं ये सब पूछा गया है 2018 में। तो टोटल ग्रुप डी में आपके सौ प्रश्न आते हैं, ठीक। यहाँ पे इनकी समाप्ति हो जाती है। देखिए दो सेट दे देंगे और इनका विवरण भी दिया गया है, ये चीज़ होगी। अब दूसरा चीज़ हम देखते हैं कि इनका क्वेश्चन किस प्रकार आता है। देखिए मैथ का ये है, सबसे मैं एक एक करके दिखाऊंगा, मैथ से दिखाऊंगा, ठीक है, उसके बाद रीजनिंग का। तो देखिए सबसे पहले मैथ में, मैथ में ये सारा कुछ डिफाइन किए हैं पहले, ठीक। ये पूर्णांक परिभाषा यानी जितने भी है डिफिनेशन सभी के ये पहले डिफाइन कर दिए हैं, ठीक, ये चीज़ हो गई। अब देखिए यहाँ पे सारा कुछ डिफाइन कर दिए हैं, उसके बाद क्या क्या है इन्होंने मैं बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट फॉर्मूला है यानी कि सूत्र, उन सभी को इन्होंने बताया है, ठीक, देख लिए। उसके बाद यहाँ पे बता दूँ तो ये पूर्ववर्ती और अनुवर्ती यानी कि सारा कुछ एक बार एग्जाम्पल दे के बता दिए कि कैसे आपको क्वेश्चन आएगा, ठीक। अब देखिए यहाँ पे इन्होंने फॉर्मूला बता दिया। अब देखिए यहाँ पे ये आपके क्वेश्चन का उदाहरण दे रहे हैं, ठीक। और उदाहरण कौन कौन से उदाहरण है जो कि पूछा गया है। देखिए RRB Group D 2018 में क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक। अक्सर क्या है कि रेलवे क्वेश्चन को ना रिपीट करता है, थोड़ा बहुत चेंजेस करता है, पूछे गए प्रश्नों पर उन्हीं को रिपीट कर देता है, ठीक, अक्सर पाया गया है। तो देखिए उदाहरण जितने भी दिए ये सभी क्वेश्चन जो पिछले वर्ष पूछे गए प्रश्नों से थे, ठीक। उसके बाद यहाँ पे ये अभ्यास के लिए प्रश्न दे रहे हैं, और अभ्यास के लिए भी कौन से प्रश्न है जो पूछे गए हैं, देखिए 2018 2014 में पूछे गए हैं, ठीक। जयपुर है, उसके बाद विभिन्न पर एग्जामों और विभिन्न वर्षों में पूछे गए रेलवे के द्वारा, ठीक ना, रेलवे के द्वारा जो पूछे गए हैं उनके अभ्यास हैं, यानी कि उसके बाद देखिए यहाँ पे उत्तरमाला दिए गए हैं, किसका आंसर कौन सा है, ठीक। उसके बाद यहाँ पे संकेत एवं हल दिए गए हैं, यानी कि उसका उत्तर किस प्रकार है, कैसे हुआ, यानी कि विवरण सारा का सारा, ठीक। ये चीज़ हो गई। हम एक चीज़ मैथ का चैप्टर देख लिए, अब हम एक रीजनिंग का चैप्टर देखते हैं, ठीक। तो आइए चलते हैं। आपको एक रफ पेज रख लेना है इसी प्रकार मैं जैसे रखता हूँ। तो ये रीजनिंग की चैप्टर हो गई, रीजनिंग के पहला चैप्टर हम निकालेंगे, ठीक। तो देखिए अगर आप अच्छे से पढ़ते हैं तो ग्रुप डी तो निकल जाना चाहिए, ठीक। वैसे भी अगर 75 प्लस मार्क्स लेते आते हैं तो आप समझ लीजिए कि ग्रुप डी आपकी हो जाएगी, क्योंकि 70 के आसपास कटअप होती है ग्रुप डी की, ठीक। देखिए समरूपता परीक्षण, इन्होंने पहले बताया कि समरूपता क्या है, ठीक, और इसमें कितने प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो समरूपता से संबंधित मुख्यतः तीन प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, इन्होंने बताया, ठीक। संख्या आधारित समरूपता, देखिए शब्द समरूपता, अक्षर समरूपता, ठीक। उसके बाद यहाँ पे बताया कि संख्या समरूपता, ठीक। ये तीन प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे बता दिया कि कौन कौन से आपको एग्जाम में इसके कौन कौन सी चीज़ें याद करनी चाहिए। तो ये सारा महत्वपूर्ण जो व्यवहारिक जानकारी है ये यहाँ पे दे दिए हैं, उनको याद करने का दिए इन्होंने, ठीक। उसके बाद ये क्या करते हैं, कुछ एग्जाम्पल देते हैं, ठीक, साधित उदाहरण यानी कि एग्जाम्पल और उनके हल, ठीक। ये आपको बता दिए कि किस प्रकार के अभी ये टेस्ट लेंगे। अब देखिए अब क्या करते हैं, ये अभ्यास के लिए प्रश्न देते हैं, और कौन से प्रश्न जो कि 2018 ग्रुप डी और वगैरह वगैरह एग्जाम में पूछे गए हैं रेलवे के द्वारा, ठीक। तो देख लीजिए ये अभ्यास हो गया। उसके बाद यहाँ पे ये आंसर देते हैं, तो उत्तरमाला जितने भी प्रश्न पूछे हैं इन्होंने 60 प्रश्न, उन-, उनहत्तर प्रश्न, इन उनहत्तरों प्रश्नों का ये उन्होंने उत्तर दे दिया है, ठीक।
यानी कि आपको एक बार सेट लगाना है, कौन कितने प्रश्न सही हुए उसका निकालना है, ठीक। उसके बाद जो जो प्रश्न नहीं बनते हैं उनको यहाँ पे ढूंढना है कि उनका सही उत्तर क्या है, ठीक। ये नहीं कि मेरा गलत हुआ तो छोड़ देंगे, उसे देखना है इसका विवरण कैसे होता है, ठीक ना, किस प्रकार बनता है। तो ये सारा कुछ ये संकेत एवं हल दे दिए हैं, दो चीज़ देख लिए। अब आइए चलते हैं हम नेक्स्ट यानी कि साइंस की तरफ चलते हैं, ठीक। तो ये चीज़ हो गई। अब देखिए साइंस में, साइंस किस प्रकार है इसका देख लेते हैं। भौतिक देखिए सबसे पहले फिजिक्स दिया है, यानी कि फिजिक्स में किस प्रकार है ये सभी बता दिए, भौतिक राशियाँ हैं, मात्रक है, यूनिट्स, ठीक। उसके बाद ये महत्वपूर्ण तथ्य दे दिए हैं यहाँ पे कुछ जो इम्पोर्टेंट होती हैं, ठीक। उसके बाद ये क्या करते हैं, यानी कि सारा का सारा भौतिक सिलेबस कंप्लीट करने के बाद इन्होंने क्या किया यहाँ पे देखिए ये सारा हो गया। उसके बाद यहाँ पे ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन दे देते हैं, ठीक। अभ्यास के लिए कितने क्वेश्चन देते हैं ये भी जान लीजिए। इन्होंने लगभग अभ्यास के लिए यहाँ पे देखिए 180 क्वेश्चन दे दिए हैं, ठीक, एक सौ सतासी, एक सौ सतासी क्वेश्चन दे दिए हैं अभ्यास के लिए, ठीक। ये चीज़ हो गई। उसी प्रकार यहाँ पे रसायन विज्ञान है, रसायन विज्ञान को भी इसी तरह फाइंड किया है, ठीक। यानी कि थ्योरी को जिस प्रकार फाइंड किया है उसी प्रकार मैथ, बायो हो गया और केमिस्ट्री, तीनों को इसी प्रकार पहले ये सारांश एक बार मतलब थ्योरी पढ़वा देते हैं, ठीक। उसके बाद ये यहाँ पे आपके लेते हैं क्वेश्चनों का टेस्ट, ठीक। अब सेक्शन टेस्ट भी हम आपको दिखा रहे हैं, ठीक। चलिए तो देखिए ये हो गया बायो का। बायो में सब थ्योरी पढ़ लेने के बाद आपको यहाँ पे क्वेश्चन लिया जाता है। तो सारा का सारा बुक मैं आपको रिव्यू लगभग करवा ही दिया अच्छे से। 180 प्रश्न बायो में है, ठीक, इंपॉर्टेंट। और देखिए दो है, अगर आपका होने का रहेगा ना तो इतने ही बुक में आप कंप्लीट करेंगे, दो तीन बार, चार बार, पांच बार बुक को पढ़ेंगे एक ही बुक को। एक देखिए बुक को पढ़ने का नियम अभी मैं लास्ट में बताऊंगा, ठीक। आपको होने का रहेगा तो एक ही बुक से हो जाएगा, और नहीं होने का रहेगा तो पचास बुक पढ़ लीजिए फिर भी नहीं होगा, ठीक। कंप्यूटर में पासवर्ड जो कंप्यूटर से है रिलेटेड क्वेश्चन, यानी कि कंप्यूटर को अभी थ्योरी में पढ़ें, उसके बाद vvi questions बासठ हैं, ठीक। इनको लगा है बासठ, ठीक। आपको अगर ज़्यादा पढ़ने का मन करता है तो आप दूसरा बुक भी पढ़ सकते हैं, ठीक। अब देखिए सेक्शन टेस्ट किस प्रकार होता है, तो जितने भी आप विज्ञान पढ़ें सामान्य विज्ञान से सेक्शन टेस्ट लिया जाता है, यानी कि क्वेश्चन पूछा गया है विभिन्न प्रकार के। और यहाँ पे कितने हैं टोटल, एक सेक्शन टेस्ट में 25 क्वेश्चन होते हैं और यहाँ पे उनका उत्तर दिया होता है। देखिए एक सेक्शन टेस्ट में 25 क्वेश्चन और इनका उत्तर यहाँ पे नीचे दिया गया है, ठीक।
देखिए सेक्शन टेस्ट टू, यहाँ पे पच्चीस क्वेश्चन और यहाँ पे उत्तर। सेक्शन टेस्ट थ्री यानी कि यहाँ पे पच्चीस क्वेश्चन और यहाँ पे उत्तर। अब यहाँ पे शुरू हो जाता है हमारा इतिहास, ठीक। तो इसी प्रकार इतिहास को भी जब पढ़ लेंगे पूरा का पूरा थ्योरी, ठीक, उसके बाद यहाँ पे आपका क्वेश्चन आ जाएगा। देखिए प्राचीन इतिहास, मध्य इतिहास और आधुनिक इतिहास तीनों पढ़ने के बाद यहाँ पे आपको क्वेश्चन पूछा जाता है। और कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो टोटल यहाँ पे आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए ये मैंने पार कर दिया इसको। देखिए टोटल है इतिहास में 190 क्वेश्चन, तो यहाँ पे 190 प्रश्नों का हल दिया गया है, ठीक। लेकिन इनकी व्याख्या नहीं दी गई है, ठीक, केवल व्याख्या रीजनिंग में और मैथ में दी गई है। तो सारा का सारा बुक मैंने आपको दिखा दिया कि किस प्रकार की बुक है, ठीक। और एंड पेज भी देख लीजिए, यहाँ पे सेक्शन टेस्ट लिया गया है, प्रैक्टिस सेट दिया गया है दो, ठीक, प्रैक्टिस सेट वन और प्रैक्टिस सेट टू, ये यहाँ पे दो इनके प्रैक्टिस सेट हैं, यानी कि आपको इतने टाइम में ही प्रैक्टिस सेट लगाने हैं, ठीक। तो ये सारे के सारे बुक मैंने आपको तेरह मिनट चौदह मिनट के वीडियो में रिव्यू करवा दी। अगर आपको बुक पसंद आए तो आप ले सकते हैं, मेरा कोई निजी मामला नहीं है इस कंपनी के साथ, ठीक ना। आपको अच्छा लगे तो ले सकते हैं, नहीं अच्छा लगे तो डिसलाइक कीजिए इस बुक को, कोई बात नहीं। और एक चीज़, आप कोई भी बुक पढ़ते हैं उसे पाँच बार छः बार पढ़िए, बार बार पढ़िए। हालांकि दूसरे बुक को ज़्यादा पढ़ने का अच्छा है कि एक ही बुक को बार बार पढ़ना, ठीक। होने का रहेगा तो एक ही बुक से हो जाएगा, नहीं होने का रहेगा तो सर पटक लीजिए, कुछ नहीं होगा। और एक हाँ, सरकारी नौकरी नहीं लगती यार, कोई भरोसा नहीं, नहीं लगेगी, ठीक ना, क्योंकि एक आदमी नहीं होता है, बहुत से आदमी होते हैं। नहीं लगती अपना प्राइवेट जॉब कीजिए या फिर बिजनेस कीजिए, दूसरा कुछ कीजिए, लेकिन सरकारी नौकरी हो तो अच्छी बात है, नहीं हो तो कोई टेंशन नहीं, ठीक है ना। आगे के लोग भी जीते थे बिना नौकरी के, ठीक है ना, तो ऐसी कोई बात नहीं है। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।